So hey guys, welcome once again and today we gonna explain the movie called Pinocchio, जो कि इसी मंथ डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर रिलीज हुई एक बहुत ही अच्छी एक्शन फैंटेसी मूवी है, जिसकी स्टोरी मुझे तो बहुत पसंद आई और आपको ये पसंद ना आए ये मैं होने ही नहीं दूंगा। So guys, without wasting your time, bring your snacks together and let's begin the explanation, क्योंकि मजा बहुत आने वाला है। तो मूवी के स्टार्ट में हम जिमनी क्रिकेट नाम के एक कीड़े को देखते हैं और ये मूवी जिमनी की कहानी सुनाने से शुरू होती है। वो ठंड में घूमते घूमते एक छोटे से गांव में आ जाता है, जहां वो मास्टर जेपेटो के घर में जाता है। वो घड़ियां, खिलौने और नायाब चीजें बनाया करते थे। जिमनी जेपेटो के घर में जाता है, जहां बहुत सारी घड़ियां थी और फिर वो वहां आग जलता देख अपनी तस्वीर सेकने लगता है। फिर वो देखता है कि जेपेटो कुछ बना रहे हैं, जिसके बाद जिमनी उसे देखने के लिए छुप छुप कर जेपेटो के करीब जाता है। जेपेटो अपने मरे हुए बेटे की तस्वीर देखकर उसी के जैसा दिखने वाला एक कठपुतली बनाने की कोशिश कर रहे थे। फिर जिमनी देखता है कि जहां उसने हाथ रखा हुआ है वो एक स्टैचू महिला की तस्वीर है, इसीलिए वो उससे माफी मांगता है। उसी वक्त जेपेटो के दरवाजे पर कोई नॉक करता है। जब वो दरवाजे को खोलते हैं तो एक आदमी अंदर आता है और उसे उसके एक कुकू वाली घड़ी को खरीदने की बात कहता है, लेकिन जेपेटो उसे वो घड़ी बेचने से मना कर देते हैं। उसके जाने के बाद जेपेटो अपने फिश क्लियो से कहते हैं कि ये लोग समझते ही नहीं है, ये घड़ियां ही मेरे लिए सब कुछ है, क्योंकि मेरी बनाई इन घड़ियों से मेरी जाने मन को बहुत प्यार था। फिर जेपेटो उस लकड़ी के कठपुतली को Pinocchio का नाम देते हैं, क्योंकि उसे उसने पाइन की लकड़ी से जो बनाया था। और फिर जब वो एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट को जश्न मनाने के लिए ऑन करते हैं तो जिमनी के कपड़े उसमें फंस जाते हैं। इधर जेपेटो Pinocchio के साथ डांस कर रहे थे और जिमनी उस म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट में गोल गोल चक्कर खा रहा था। जेपेटो की पेट फिश क्लियो को Pinocchio बहुत पसंद आता है, लेकिन उसकी कैट फिगो उसे देखकर डर रही थी। फिर नौ बज जाते हैं और जेपेटो के सोने का वक्त हो जाता है। वो सोने से पहले अपनी खिड़की को फ्रेश एयर आने के लिए ओपन करता है तो वो एक टूटते हुए तारे को देखकर पूरे दिल से एक विश मांगते हैं और फिर सो जाते हैं। उसके सोने के बाद एक रहस्यमयी रोशनी उसके बेटे के फोटो से टकराते हुए Pinocchio में जाने लगती है और फिर एकदम से Pinocchio जिंदा हो जाता है। उसे जिंदा होते देख जिमनी बहुत ज्यादा डर जाता है और तभी वहाँ ब्लू फेरी भी आती है। वो Pinocchio के उसके रस्सी से आजाद करती है। जिमनी ब्लू फेरी को देखकर बहुत एक्साइटेड हो जाता है और फिर वो उससे जाकर पूछता है कि आप यहाँ कैसे आई। वो कहती है कि नेक दिल जेपेटो ने सच्चे दिल से एक मुराद मांगी। वो Pinocchio से उसका नाम पूछती है तो वो कहता है मुझे नहीं पता। तभी जिमनी बताता है कि इसके पापा जेपेटो ने इसका नाम Pinocchio रखा था। Pinocchio उससे पूछता है कि क्या मैं असली हूँ, तो ब्लू फेरी उससे कहती है कि तुम्हें असली बनने के लिए खुद को साबित करना पड़ेगा और इस काम में तुम्हारा मदद करेगा तुम्हारा जमीर। और फिर ब्लू फेरी अपने जादू से जिमनी के लुक को पूरी तरह से चेंज कर देती है, जो उसे बहुत पसंद आता है। वो अब Pinocchio का जमीर था और अब वही उसे सही गलत का पाठ पढ़ाने वाला था।
जिसके बाद ब्लू फेरी वहाँ से चली जाती है। उसके वहाँ से जाते ही जब डोर क्लोज होती है तो Geppetto उठ जाता है। वो अपने पेट के साथ साथ Pinocchio से भी पूछता है कि क्या तुमने कुछ सुना? तो वो कहता है हाँ मैंने सुना। फिर जब वो देखते हैं कि Pinocchio बोल सकता है तो वो बहुत ज्यादा डर जाते हैं। Geppetto उससे पूछते हैं कि ऐसा कैसे हुआ, तुम जिंदा कैसे हो गए? Pinocchio कहता है कि पापा आपकी मुराद को ब्लू फेरी ने सुन लिया और उसे पूरा कर दिया। वो कहते हैं कि मैंने तो असली बच्चे की मुराद मांगी थी, जिस पर वो कहता है कि मैं तकरीबन आधा बच्चा ही हूँ और मैं बहुत जल्द इंसान बन जाऊंगा। Pinocchio बहुत खुश होता है और म्यूजिक प्ले करता है और उसके साथ खूब डांस करता है। जिमनी भी एक स्टैचू के साथ डांस करने लगता है और इस तरह Pinocchio Geppetto की छोटी सी फैमिली का। फिर अगले दिन Geppetto Pinocchio को स्कूल भेजने का डिसाइड करते हैं और उसे स्कूल जाने के लिए तैयार करके उसे स्कूल भेज देते हैं। इधर हम दो चोरों को देखते हैं, वो Pinocchio को देखकर हैरान हो जाते हैं और वो उसे एक सर्कस में बेचकर ढेर सारे पैसे कमाने का सोचते हैं। वो उसके पास जाता है और पूछता है तुम कौन हो और कहाँ जा रहे हो? तो वो कहता है कि मैं स्कूल जा रहा हूँ ताकि मैं सब कुछ सीखकर एक असली इंसान का बच्चा बन सकूं, जिससे मेरे पापा बहुत खुश होंगे। वो दोनों उससे कहते हैं कि तुम असली इंसान क्यों बनना चाहते हो, जबकि तुम बन सकते हो फेमस, तुम अपने पहचान से एक इन्फ्लुएंसर बन सकते हो और तुम्हारे फॉलोअर तो Movie Review Hindi से ज्यादा हो ही जाएंगे। दोस्तों कहानी को आगे ले जाने से पहले मैं आप लोगों से कहना चाहूंगा कि अगर अब तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी तुरंत कर ले, क्योंकि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने में उतना वक्त नहीं लगता जितना वक्त मुझे आप लोगों के लिए इस तरह की वीडियो बनाने में लग जाती है। Pinocchio उसकी बातों को मानकर उसके साथ जाने के लिए तैयार हो जाता है और वो फेमस बनने का फैसला करता है। इधर दूसरी तरफ जब जिमनी की आंख खुलती है तो वो देखता है कि Pinocchio वहाँ नहीं है। वो उसे ढूंढने बाहर जाता है तो उसे सोफिया नाम की एक बर्ड मिलती है। वो उससे कहता है कि एक नन्हा सा बच्चा सड़कों पर अकेले घूम रहा है, वो मेरे बिना बहुत बड़े खतरे में पड़ सकता है। और फिर वो सोफिया से लिफ्ट मांगता है। सोफिया उसे उठाकर Pinocchio के पास पहुंचा देती है। वो उस फॉक्स के ऊपर लैंड करता है तो Pinocchio उससे पूछता है कि तुम वहाँ ऊपर क्या कर रहे हो। इसी दौरान दूसरा किडनैपर बिल्ला एक बड़े से हथौड़े को निकालकर जिमनी को मारने की कोशिश करता है तो हथौड़ा फॉक्स को जा लगता है और जिमनी वहाँ से उसी बिल्ली के सर पर चला जाता है। वो उसे मारने के चक्कर में खुद को भी घायल कर लेता है, जिसके बाद जिमनी उसे समझाता है और उसे वहाँ से निकलकर स्कूल जाने को कहता है। Pinocchio उसके बातों को मान लेता है क्योंकि उसे ब्लू फेरी ने चुना था। लेकिन जब Pinocchio स्कूल पहुंचता है तो वहाँ के टीचर उसे वहाँ से उठाकर बाहर फेंक देते हैं क्योंकि वो एक नकली बच्चा था। वो टीचर उसे कहते हैं कि स्कूल इंसान के बच्चों के लिए होते हैं, ना कि बोलने वाले बेहुदा कठपुतलियों के लिए। जिमनी उसे समझाने जा पाता कि उससे पहले वो बिल्ला और लोमड़ी उसे एक कांच के जार में बंद करके Pinocchio के पास चले जाते हैं।
वो उनसे कहता है कि तुम्हें स्कूल नहीं थिएटर जाना चाहिए, जहाँ तुम बहुत फेमस हो जाओगे और तुम्हारे पापा भी तुमसे बहुत खुश होंगे। और वो उसे बहकाकर स्ट्रॉम्बोली को बेच देता है। वो वहाँ फेबियाना से मिलता है जो स्ट्रॉम्बोली के शो में कठपुतली नचाने का काम करती थी। फेबियाना उसे वहाँ अपनी कठपुतली सबीना से भी मिलवाता है। वो उसके शो में बहुत अच्छा परफॉर्म करता है और उसके शो से खुश होकर लोग उसके ऊपर बहुत सारे पैसे फेंकते हैं। फिर जब रात होती है तो वो फेबियाना की कठपुतली के साथ खेल रहा था और तभी स्ट्रॉम्बोली वहां आकर उसे एक पिंजरे में बंद कर देता है। इधर दूसरी तरफ Geppetto को लगता है कि Pinocchio रास्ता भूल गया होगा और वो उसकी तलाश में निकल जाते हैं। स्ट्रॉम्बोली अपने काफिले को उस शहर से किसी दूसरे शहर लेकर जा रहा होता है तो उसके वैन से एक स्टोन उड़कर जिमनी के जार पर जा लगता है और वो खुद को आजाद कर लेता है। वो वहां से निकलकर डायरेक्ट Pinocchio के पास जाता है। फिर जब जिमनी उससे कुछ सवाल करता है तो उसके झूठ बोलने पर उसकी नाक लंबी होने लगती है, जिसका फायदा उठाकर जिमनी उस पिंजरे की चाबी तक पहुंच जाता है। और जब Pinocchio फिर से सच बोलता है तो उसकी नाक दोबारा से छोटी हो जाती है और इस चीज का फायदा उठाते हुए वो उस पिंजरे को खोल लेते हैं। वो लोग वहां से निकलकर सीधे घर की तरफ बढ़ रहे थे और तभी कुछ लोग उसे अपने जाल में फंसा लेते हैं। उन लोगों के पास बहुत से बच्चे थे। वो लोग उन सारे बच्चों को प्लेजर आइलैंड लेकर जा रहे थे। वो उनसे कहते हैं प्लेजर आइलैंड बहुत ही अच्छी जगह है जहां जाने का सपना हर बच्चा देखता है। वो लोग उसे बहलाकर अपने साथ लेकर चले जाते हैं और जिमनी पीछे छूट जाता है। वो लोग सारे बच्चे को एक आइलैंड पर लेकर जाते हैं जो कि एक बहुत ही बड़ा एडवेंचर पार्क की तरह था, जहां बहुत से बच्चे आए थे। वहां तरह तरह के झूले थे और तो और बच्चे जो चाहे वहां वो कर सकते थे। इधर दूसरी तरफ हम सोफिया को देखते हैं। वो Geppetto को एक प्लेजर आइलैंड का एक एड ला कर देती है, जिससे कि Geppetto समझ जाता है कि Pinocchio प्लेजर आइलैंड पर गया है। जिमनी भी Pinocchio की तलाश में प्लेजर आइलैंड पहुंच चुका था, लेकिन वो वहां देखता है कि बहुत से काली आत्माएं बहुत से गधों को पकड़कर पिंजरे में कैद कर रहे थे। इधर जब Pinocchio एक बच्चे के साथ खेल रहा होता है तो उसके कान और पूंछ निकलने लगते हैं और वो बच्चा धीरे धीरे गधा बनने लगता है। इसी के साथ साथ Pinocchio भी गधा बनने लगता है और काली आत्माएं उसे पकड़ने के लिए आ जाती है, लेकिन वक्त रहते जिमनी वहां आता है और उसे वहां से लेकर भाग जाता है। वो दोनों समंदर में छलांग लगाकर अपनी जान बचाते हैं और फिर तैरकर घर की तरफ निकल जाते हैं। लेकिन जब वो घर पहुंचते हैं तो Geppetto वहां नहीं थे। सोफिया उन्हें बताती है कि वो अपने सारे घड़ियों को बेचकर एक छोटे से बोट लेकर तुम्हें ढूंढने प्लेजर आइलैंड की तरफ गए हैं। जिसके बाद जब वो किनारे पर पहुंचते हैं तो स्ट्रॉम्बोली के कारवां Pinocchio उससे छुप रहा था, लेकिन फेबियाना सबीना को लेकर वहां आती है और Pinocchio को बताती है कि स्ट्रॉम्बोली को पुलिस ने पकड़ लिया है और अब हम लोगों ने अब अपना शो शुरू किया है, क्यों न तुम हमारे साथ चलो। Pinocchio कहता है मैं जरूर आता, लेकिन मुझे अपने पापा को ढूंढना है। जिसके बाद Pinocchio के कान गायब हो जाते हैं और फेबियाना भी उसे फिर मिलेंगे बोलकर वहां से चली जाती है।
फिर सोफिया लिफ्ट देती है। वो Pinocchio और जिमनी को खींचकर जिपेटो के पास पहुंचा देती है। जिपेटो उन्हें अपने तरफ आते देखकर बहुत खुश होते हैं। Pinocchio जिपेटो तक पहुंचने के दौरान अपने साथ घटी सारी घटना को बता रहा था। वो जिपेटो के पास पहुंच पाता कि उससे पहले वहां एक मॉन्स्टर वेल आ जाता है। जिमनी और सोफिया तो उड़ जाते, लेकिन वो मॉन्स्टर जिपेटो और उसके नाव के साथ साथ Pinocchio को भी निगल जाता है। वेल के अंदर पहुंचकर जिपेटो और Pinocchio एक दूसरे से गले मिलते हैं। वहां उनके पेट भी होते हैं। इधर जिमनी वेल से कहता है, बदबूदार वेल अपनी मुंह खोलो, मेरे दोस्त अंदर है। Pinocchio और जिपेटो वेल के पेट के अंदर आग जलाकर वहां से बाहर निकलने का प्लान बनाते हैं और जैसे ही उसके पेट में आग लगता है वो अपने मुंह को खोलता है और जिपेटो और Pinocchio उसके पेट से बाहर निकल आते हैं। लेकिन वहां से निकलकर उनकी बोट टूट जाती है और वो वेल फिर से उनके पीछे पड़ जाते हैं। Pinocchio अपने पैरों को चक्कू की तरह इस्तेमाल करता है और वो वेल उन्हें वापस से खा पाता कि उससे पहले वो लोग एक सुरंग से होते हुए बाहर निकल जाते हैं। इस दौरान जेपेटो बेहोश हो चुके थे। Pinocchio को लगता है कि वो मर चुके हैं। फिर जैसे ही Pinocchio की आंख से आंसू निकलने लगता है, जेपेटो जिंदा हो जाते हैं। जेपेटो उन सबको ठीक देखकर बहुत खुश होते हैं और तभी वहाँ एक नीले रंग की रोशनी निकलने लगती है, जिसके अंदर जाने के बाद Pinocchio पूरी तरह से इंसान बनने वाला था। तो दोस्तों ये कहानी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताना, और जो लोग भी मेरे चैनल पर नए आए हैं यार वो इस वीडियो को लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मिलता हूँ किसी मजेदार सी मूवी के एक्सप्लेनेशन के साथ।